भारतीय जनता पार्टी किसके साथ अच्छा करते हैं? देश में इतिहास गवाह है, हमेशा हर किसी के साथ उन्होंने कहीं ना कहीं छल करने का काम करते हैं। तो निश्चित तौर पे जो भारतीय जनता पार्टी की वो कोई नया काम तो नहीं किए।
नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. Lok Sabha चुनाव की तारीखों का ऐलान किया जा चुका है। जैसे ही तारीखों का ऐलान हुआ है, इसके बाद से देखा जाए तो हर राज्य में अब राजनीतिक पार्टियां रणनीतियां बदलती हुई भी देखी जा रही हैं। बात यहां पर की जाए बिहार की सियासत के बारे में, सीट शेयरिंग को लेकर अब तक बिहार में एन डी ए खेमे में हलचल तेज है और देखा जा रहा है कि कई ऐसे दल हैं जो बात अपनी खुलकर रख रहे हैं। राजधानी दिल्ली के चक्कर वह लगाते हुए नजर आ रहे हैं। बी जे पी आलाकमान से मुलाकात की जा रही है क्योंकि बात यहां पर सीट शेयरिंग पर फंसी हुई है। ऐसे में देखा जाए तो वी आई पी के राष्ट्रीय अध्यक्ष mukesh sahni भी पीछे नहीं है, वह भी हम मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। तो आज चर्चा करेंगे mukesh sahni पर, क्योंकि हाल ही में उन्होंने एक बयान दिया है और उस बयान पर अगर रुख कर लिया जाए तो यहां पर जो बातें निकलकर सामने आई हैं वो ये हैं कि अब mukesh sahni भी इंडिया गठबंधन की तरफ रुख कर सकते हैं या नहीं। सवाल यहां पर लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अमन जी से। जिस तरह से बिहार में हम देख रहे हैं कि सीट शेयरिंग को लेकर कई ऐसे राजनीतिक दल हैं जिन्होंने अपनी नाराजगी को जाहिर किया है और ऐसे में साफ तौर पर देखा जा रहा है कि जीतन राम मांझी हैं, चिराग पासवान हैं, जिन्हें मनाए जाने की कोशिश लगातार यहां पर देखी गई है। लेकिन अब जिस तरह से एन डी ए खेमे में जो हलचल तेज हो रही है mukesh sahni के नाम पर हो रही है, क्या वाकई में अब mukesh sahni भी पाला बदलने की तैयारी में है इस वक्त?
देखिए, जाहिर बात है, जो बिहार की राजनीति है, यूपी की जो राजनीति है, दोनों राज्य ऐसे हैं जिसमें जातिगत जो आ, कह सकते हैं समीकरण होते हैं सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। इसीलिए जितनी भी पार्टियां आप देखेंगे कि जातिगत समीकरण के आधार पर चीज़ों को तय करती हुई नजर आती है। आप देखिए, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर ओ पी राजभर हैं, भले ही उनको एक सीट दी गई, लेकिन बी जे पी को पता है कि राजभर वोट अगर उनके करीब आते हैं तो उनको फ़ायदा मिलेगा। आपने देखा निषाद को भी वो एक सीट देते हुए नजर आ रहे हैं। तो कई तरह से देखा जाता है कि जो जातिगत समीकरण उसको साधने का प्रयास किया जाता है। उत्तर कह सकते हैं कि जो उत्तर प्रदेश का पश्चिम इलाका है, खासकर जहां जयंत चौधरी आते हैं, वहां से जो जाट वोट बैंक उनको साधने का प्रयास किया गया। तो अलग अलग जो सीट समीकरण होते हैं उसके हिसाब से जो बी जे पी है, तमाम जो भी पार्टियां हैं वो कैलकुलेशन करती हैं और उसी आधार पर अपने गठबंधन बनाती हैं और उसको जो है अमली जामा पहनाते हुए नजर आती है। लेकिन जिस तरह से हम देख रहे हैं कि बिहार की जो राजनीति है प्रांशी जी, वो अपने आप में उलझी हुई नजर आती है ज़्यादा, इसलिए क्योंकि यहाँ पर बी जे पी के साथ में कई ऐसी पार्टियाँ हैं जो गठबंधन में तो हैं, लेकिन जिस तरह से देखा जा रहा है कि जो गठबंधन से लगातार खबरें निकल कर सामने आती हैं कि इस बार चिराग पासवान को पाँच सीट मिलेगी, इसके अलावा जे डी यू को सोलह सीटें मिलेंगी, मांझी को एक सीट मिलेगी, उपेंद्र कुशवाहा को शायद एक सीट मिल जाए। और वहीं mukesh sahni की अगर बात की जाए तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि भाई उनको भी एक आध सीट मिल सकती है, लेकिन अभी भी कंफर्मेशन नहीं है कि क्या वाकई उनको सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि आपने देखा कि पशुपति पारस को एक भी सीट मिलती हुई नजर नहीं आ रही, जिनके पांच सांसद थे एक समय। अब यहाँ पर बीजेपी क्या खेल करती हुई नजर आ रही है कि जो छोटे दल हैं उनको एक तरीके से दबाव बनाकर उनकी राजनीति को दब को एक तरीके से दबाना चाहती है, खत्म करना चाहती है। और यही बात mukesh sahni ने पहले भी कही थी जब उनके चार विधायक बीजेपी के अंदर शामिल हो गए थे, एनडीए में शामिल हो गए थे, और उस समय भी उन्होंने यही बात कही थी कि मुझे जो है परेशान करने का प्रयास किया जा रहा है, मेरे तमाम सारे जो विधायक उनको अपने पास जो कह सकते हैं पार्टी में शामिल कराया जा रहा है, जिससे हमारा जो कह सकते हैं पार्टी है और जो वोट बैंक है वो खत्म होता हुआ नजर आया। अब जिस तरह से लगातार खबरें ये भी हैं कि इंडिया गठबंधन के भी संपर्क में वो नजर आते हैं, तो क्या यहाँ से दो तीन बड़े चेहरे आप देखिए कि इसमें पशुपति पारस ने खुले तौर पर कह दिया कि भाई अगर हमें जो कह सकते हैं हमारे हमारा सम्मान नहीं किया गया, हमें एक तरीके से इग्नोर जो किया जा रहा है लगातार ऐसा ही किया जाता रहा, तो हम फिर नए विकल्प की तरफ तला जो है तलाश करते हुए नजर आएंगे। क्योंकि यही बात चिराग पासवान के लिए भी कही जा रही थी, आपको याद हो कि वो भी यही बात कह रहे थे, अगर मेरे मन मुताबिक सीट नहीं मिली तो फिर मैं इंडिया गठबंधन की तरफ में देखता हुआ नजर आऊँगा। चूँकि उनको पाँच सीट मिली है तो ऐसे में हो सकता है कि पशुपति पारस उस तरफ जाते हुए नजर नजर आ जाएँ। उपेंद्र कुशवाहा को लेकर लगातार बातें चल रही। वहीं mukesh sahni का सबसे बड़ा रोल इसी में आ जाता है कि अगर वो इंडिया गठबंधन में शामिल होते हैं तो बीजेपी के लिए मुश्किल कई सीटों पर हो सकती हो सकती है। क्योंकि आप देखिए कि एक एक वोट का हम देखते हैं कि इसमें अपना महत्व होता है। आप हमने कई सीटों पर देखा है जहां पर पाँच दस हज़ार के आसपास से हार जीत तय होती है। तो ऐसे में बीजेपी ज़रूर चाहेगी कि mukesh sahni को अपने पास से ना जाने दिया जाए। अब क्या वाकई एनडीए में वो रहेंगे या फिर अगर एनडीए से उनको जो एक तरीके से इग्नोर किया जाता है, दरकिनार किया जाता है, तो यहाँ पर वो कांग्रेस पार्टी की तरफ या फिर यूँ कहें कि इंडी गठबंधन जो गठबंधन है उस तरफ आते हुए नजर आते हैं, चाहे वो तेजस्वी हो, कांग्रेस पार्टी या और भी उनके साथ में दल हैं। क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी चाहती है कि तमाम सारे दल उनके साथ आए ताकि ताकि बीजेपी को हम घेर सकें।
लेकिन जिस तरह से mukesh sahni अपनी बातें कहते हुए नजर आए हैं, उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि अगले दो दिनों में वह चुनाव लड़ने को लेकर अपना फैसला सुना देंगे।
जी।
तो सबसे पहले उनका एक बयान सुना देते हैं जिस तरह से वह दिल्ली के चक्कर लगाते हुए नजर आए हैं और साफ तौर पर उन्होंने अपनी मांग को लेकर अपनी बात रखी है। सुनिए जरा।
देखिए, दिल्ली जाना आना हमेशा लगा रहता है, चुनाव का समय है, आने वाले शीघ्र ही बहुत जल्दी हमारी पार्टी क्या सोच रही है, क्या करेगी दो हज़ार चौबीस के चुनाव में, शीघ्र ही निर्णय ले लेंगे।
एनडीए से बात एनडीए से बात बनी सर सीट शेयरिंग को लेकर के जिस तरह बातें चल रही थी,
देखिए, कोई भी ये करना, आप लोग पूरा जान लीजिए कि मेरी पार्टी का एक उद्देश्य है निषाद समाज को आरक्षण दिलाना, और आरक्षण के बगैर किसी भी गठबंधन से कोई भी समझौता नहीं होगा। तो इसलिए आने वाले समय आप देख लीजिए, जब तक आरक्षण पर ठोस निर्णय नहीं होगा तब तक किसी से भी कोई समझौता नहीं करेगा। सीट रहा कम ज़्यादा आगे पीछे ये सब ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन जब जो हमारे उद्देश्य है पार्टी का, वो उद्देश्य जब तक पूरा नहीं होगा तब तक कोई निर्णय नहीं।
कब तक कब तक
बहुत जल्दी हो जाएगा, बहुत जल्दी, कल से परसों तक जानकारी सब
तो आखिर आखिर सर mukesh sahani महागठबंधन की ओर जाएंगे क्या?
जो भी जानकारी होगा दो रोज के अंदर मिल जाएगा।
सर, पशुपति पारस आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे हैं कि हमने बहुत इनोसेंट भाव से, मतलब पूरा लगन के साथ उनके साथ था, लेकिन मेरे साथ भेदभाव किया गया, इस तरह की उम्मीद नहीं थी।
तो भारतीय जनता पार्टी किसके साथ अच्छा करते हैं? देश में इतिहास गवाह है, हमेशा हर किसी के साथ उन्होंने कहीं ना कहीं छल करने का काम करते हैं। तो निश्चित तौर पे जो भारतीय जनता पार्टी की वो कोई नया काम तो नहीं किए।
करीब डेढ़ महीने के बाद आज मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, क्या कहेंगे?
जितने भी मंत्रिमंडल
mukesh sahni यहां पर साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगले दो दिनों में अब फैसला सुना सकते हैं चुनाव लड़ने पर, तो अगले दो दिनों बाद आखिरकार उनका फैसला क्या हो सकता है? क्या सीट शेयरिंग पर अब बीजेपी एनडीए में वो फाइनल फैसला सुना दिया जा सकता है? क्या वाकई में बिहार की चालीस लोकसभा सीटों में से एक या दो सीटें उन्हें मिल सकती हैं यहां पर या फिर नहीं? अगर मुकेश सहनी इंडिया गठबंधन में चले भी जाते हैं तो बीजेपी को क्या नुकसान हो सकता है?
देखिए, जाहिर बात है, और वोटर की बात की जाए तो वाकई ये कहा जा सकता है, देखिए हर एक दल का अपना एक वोट बैंक तो है, क्योंकि जातिगत समीकरण की मैं बात शुरू में कर रहा था आपसे आपसे कि जातिगत जो चीज़ें होती हैं उसके आधार पर बहुत सारी चीज़ें तय की जाती हैं, चाहे आपका वोट पर जो परसेंटेज हो या फिर जो समुदाय आपका हो उसके हिसाब से चीज़ें तय की जाती है। अब यहाँ पर मुकेश सहनी का एक बड़ा रोल इसलिए हो जाता है क्योंकि उनके चार विधायक यहाँ पर रहे हैं, तो आप ये मानकर चलिए कि मांझी से कतई कम स्थान उनका नहीं है। तो ऐसे में बीजेपी के चक्कर लगा रहे हैं, जाहिर बात है। और ऐसे में अगर इक्का दुक्का सीटें उनको मिली, यानी आप दो सीटों की बात करें, अगर दो सीटें उनको मिली तो फिर मांझी भी यहाँ पर बड़ी बगावत कर सकते हैं और पशुपति पारस भी ये बात कह सकते हैं कि भाई हमें आप इस तरह क्यों इग्नोर कर रहे हैं। तो कई तरह के समीकरण हैं जो बीजेपी के लिए मुश्किलें पैदा कर सकते हैं। अब क्या बीजेपी इसको टैकल कर पाएगी, क्या बीजेपी जो मुकेश सहनी को मना पाएगी, और मुकेश सहनी अगर नाराज़ होते हैं तो क्या फिर वो इंडिया गठबंधन जो है उसकी तरफ जाने का सोचेंगे? क्योंकि आपने देखा कि चिराग पासवान का भी कुछ ऐसा ही रुख था, मांझी का भी कुछ ऐसे रुख था, लेकिन फिलहाल उनको सीटें देकर उनको मनाया गया है। तो ऐसे में क्या मुकेश सहनी को अगर नहीं मना पाती है बीजेपी या उनको सीटें देने से इनकार कर देती है तो फिर मुकेश सहनी क्या करते हुए नजर आते हैं? क्योंकि बिहार की राजनीति में उनका नाम भी काफ़ी बड़ा होता चला जा रहा है। ऐसे में बीजेपी उनको किस तरह संभालती है ये देखना मेरे ख्याल से दिलचस्प होने वाला है।
वाकई अब यही देखना होगा कि आखिरकार मुकेश सहनी जिस तरीके से मांग करते हुए नजर आ रहे हैं, ये मांग पूरी होगी या फिर नहीं। लेकिन फिलहाल मुकेश सहनी ने यह भी कह दिया है कि सीटों पर यहां पर आगे पीछे चल सकता है, लेकिन निषादों के साथ निषादों के आरक्षण को लेकर यहां पर बिल्कुल भी वह ढील देते हुए नजर नहीं आएंगे। अब आने वाले समय में यही देखना होगा कि आखिरकार मुकेश सहनी की इन मांगों को पूरा किया जाएगा या फिर नहीं, या फिर वह इंडिया गठबंधन की तरफ जाते हुए नजर आएंगे। क्योंकि इंडिया गठबंधन की तरफ से देखा गया है कि चिराग पासवान को ऑफर मिला, तो वहीं जीतन राम मांझी को भी। अब देखते हैं कि इस महागठबंधन की तरफ से क्या मुकेश सहनी को भी ऑफर मिलता है या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next nine news.